सबसे पहले हमेक पैन में आधा कप पानी डाल कर पानी को गरम होने देंगे अब पानी अच्छा से गरम हो गया है इसमें डाल देंगे एक चमस तेल आधी चमस डाल देंगे लालमिश पाउडर आधी चमस डाल देंगे हम हल्दी पाउडर अच्छा से मिला देंगे फिर डाल टालेगे कुपल पानी का यूस्काएटा जाता है तो इसके अंदर डाल को जाता है तो इस चीज काएटा बाद में जरूरत लगती है, तो आप पानी का यूस्काएज़ कर सकते हैं यह बले दिखने में ऐसा ड्राय लग रहा है लेकिन जब हम इसे हातों से मसलेंगे तो यह आसानी से बाइंड होने लगता है अब हम गैस को बंद कर देंगे और इसे ढख करके पांच मिनिट के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे यह द्राय घ्टन को हम अलवे गया है यह वाफस अच्छे मिला देंगे अब में इसे एक बाउल में ट्रांश्वर करेंगे अब हम इपने हातों से इसे मसलेंगे यह दिखने में भले ड्राय लग रहा है लेकिन जब आम इस तारए से बाइंड करेंगे तो यह देखिए किती आसानी से यह बाइंड होने लगेगा यह देखिए तो यह प्रोसेस हमें जब यह चावल का आटा हलका सा गरम गरम हो तभी करना है यह देखिए मैंने अभी पानी का यूज बिल्कुल भी नहीं किया है लेकिन फिर भी यदि आपको ऐसा लगता है कि पानी की ज़रूरत है तो अब देख सकते हैं यह किती आसानी से बाइंड हो रहा है दो आपर दो उबले हुए आलो लिये हैं जिसे मैंने कद्दु कस कर लिया है तो इसे हम इसके इंदर डाल दींगे आधी चमत चाट मसाला एक चुथा चमत डाल देंगे नमक नमक थोड़ा ध्यान से ही डाली है क्योंकि जब हमने चामल के आटे को पकाया था तो पकाते समय पानी के अंदर नमक डाला था अब हम सभी चीजों को वापस अच्छे से मिलाएंगे और इसे डो की तरह तयार करेंगे इसलिए मैंने आपको कहा था कि पानी का यूज एकदम जादा ना करें क्योंकि हम इसमें आलू डाल रहा है तो आलू के मुष्चा से यह आटा अल्रेडी गीला हो जाएगा और यह नास्ता बनाने के लिए हमें यह आटा ना तो जादा श्तक्त होना चाहिए और नहीं ज्यादा सॉफ्ट होना चाहिए अब आप देख सकते हैं य जादा श्तक्त होना चाहिए और नहीं ज्यादा सॉफ्ट होना चाहिए मैंने इस आटे में बाद में पानी का यूज बिल्कुल भी नहीं किया है फिर यदि आपको ऐसा लगता है कि पानी के ज़रूरत है तो आप थोड़ी से पानी के इस्तमाल कर सकते हैं और बाइचंस य यारोटी बनाने के लूई कह सकते हैं यायदि आठा आपके हातों में चेपकता है तो आप थोड़ी से तेल का इस्तमाल कर सकते हैं यह अगर लगा कर हाथों कुछ घ्रीश कर लेजिए अ अब इस तरह से लूई बना लेगे अब मैंने प्लेट में सूखा चामल का आठा लि यह देखिए क्योंकि यह चावल का आटा है तो जब हम इसे बेलेंगे तो बाजू से इसकी रोटी थोड़ी से फट जाएगी तो आप इस तरह से इसे हातों से एड़ेस्ट करते जाएए यह देखिए इससे ज्यादा पतला नहीं बेलना है हमें उसके बाद आप इस तरह से हातों से इसकी किनारों को एड़ेस्ट कर लीजी आप एक चीज का ध्यान और रखें जब आप इसमें आलू डाले तो आलू को अच्छी तरह से ठंडा करने के बाद ही डाली यदि आप गरम गरम आलू को इसके अंदर डालेंगे तो उसकी घरल भाब के कारण भी आटा गीला हो जाएगा यह देखिए इस तरह से हमें रोट के धकन का इस्तमाल भी कर सकते हैं तो इस तरह से हम इसे कट कर लेंगे यह देखिए और इस तरह से हम कट करने के बाद इसे प्लेट में रखते जाएंगे अब जो इसके आट साट के बचे हुए डो हैं इसे हम वापस यह साटे में मिला लेंगे और वापस इसके नोई बना कर हम इसकी नास्ता बना लेंगे तो इसे हम वापस ए डो में मिला लेते हैं और इसे तरह से हम सारा नास्ता बना कर रख लेंगे तो यदि आपके पास cookies cutter नहीं है तो आप देखिए इस तरह से धक्कन से भी इसे कट कर सकते हैं आलू डांगे से यह नास्ते तक टेस्टी लगता है जब आप इसे बना कर खाओगे तो इसके स्वाद को भूली ने पाओगे और जब भी आपको हलके फुलकी भूग लगेगी तो आप इसी नास्ते को बना कर खाओगे तो अब हम इसके आइड सेट की पार्ट को हटा देंगे इस तरह से वापस से दो में मिला लेंगे और फिर से आम इसका यूज करेंगे तो देखिए कितने बढ़िया लग रहा है यह तो आप इसे अपनी इक्छा अनुसार किसे भी कर दो दखा टाए उसके में वrásति हम सारा नास्ता नास्ता कर जांगे तो अब तो आमीठ हुरा करेंगे अब मैंने ने कावं कर शोने के लिए चुक्त अहां थो तील प्लॉज पितन इक दम जादा गरम नहीं होना चाहिए यदि आप एकदम जादा गम्म टेल में इसे फ्राइ करेंगे यह उपर चे तो फ्राइयों लेकिन अलिगा है ने तक फ्राइक हेम आप जाएंगे ? और एक चीज़ का ध्यान और रखें में घंडी टेल में भी ना ड़ाले ूब यह अब यह फलके हाथों हूझतłemगे अप्सक्राइब करें इससे कि ढमें त्युце लेंगे सब्सक्राइब कर अब देख सकते हैं सते को प्राइब अब आप देख सकते हैं इसमें भी हलका सा बॉल्डन ब्राउन कलर आ गया है यह देखिए और मैंने सारे नास्ते को फ्राइ कर लिया है तो गैस को बन कर देंगे और इसे भी तेल से बाहर निकाल लेंगे तो देखिए किता टेस्टी चामल के आठे और आलू से यह नास्ता ब बहुती सॉप्त है कि देखिए वाव यह खाने में बहुती टेस्टी लगता है तो आप इस रेसिपी को एक बार जरूर ट्राय करें और मुझे कमेंट्स करके जरूर बताएं कि आपको मेरी रेसिपी कैसे लगी यदि रेसिपी अच्छे लगे तो वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राब करना ना भूले तो फिर मिलते हैं एक नही रेसिपी के साथ थैंक यू फ्रेंड्स वाचिक माई वीडियो